हाय दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इस खास सेशन में। जिस तरीके से आप देखते हैं बैंक एग्जाम में वैकेंसी आती है क्लर्क और पीओ की पोस्ट पर, उसी तरीके से दोस्तों इंश्योरेंस एग्जाम में भी वैकेंसी आती है और उन्हीं में ही वैकेंसी दोस्तों आई है इस बार NIACL की असिस्टेंट की पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। जिस तरीके से बैंक में क्लर्क होता है, ऐसे इंश्योरेंस में असिस्टेंट की नौकरी होती है। मैं आपको इसमें बताऊंगा vacancy detail, qualification, age, syllabus, full strategy और सैलरी और उसकी लाइफ। लेकिन सबसे पहले दोस्तों मैं आपको यही बताता हूं इसकी सैलरी कितनी होती है। जैसे आप बैंक में क्लर्क बनते हैं सेम वही पोस्ट इसमें होती है, लेकिन बैंक में क्लर्क की जो नौकरी होती है ना, उस जो बैंक में क्लर्क की जो सैलरी होती है उससे ज्यादा सैलरी इसकी होती है, उससे ज्यादा सैलरी इसकी होती है दोस्तों। जब यही पीओ की सैलरी होती है तो पीओ की सैलरी, मुंबई में एक स्टूडेंट के साथ मैंने वीडियो भी किया था, जहां पर मैं रहता हूं वहीं पर वो स्टूडेंट मिल भी गई थी, तो मैंने उससे पूछा कि आपकी सैलरी कितनी है, तो उसकी सैलरी 96,000 आती थी जब वो पीओ की थी। क्लर्क की जब आप लगते हो दोस्तों, तो पिछले साल की बात बताता हूं, तो क्लर्क की पिछले साल की उसकी पिछले साल की उसकी सैलरी 39,000 थी उस कैंडिडेट की। तो 39,000 का मतलब है इस साल आपकी ज्यादा ही होगी, और 39,000 है, और अलग अलग शहर के हिसाब से आप ऊपर नीचे आपकी सैलरी बनती है, जो कि इन हैंड सैलरी आपकी आती है। तो सैलरी सुनकर आपको एक सेटिस्फेक्शन मिला होगा। दूसरा, मैंने ये भी पूछा कि आपका वर्क लाइफ स्टाइल कैसा है, वहां पर बहुत ज्यादा प्रेशर है या बैंक के हिसाब से कंपेयर करते हुए ना, तो आप कंपेयर करोगे तो बैंक के हिसाब से जब आप देखोगे तो वहां पर आपका लाइफ स्टाइल में जो प्रेशर है वो बहुत ही कम है और बहुत अच्छा एक एनवायरनमेंट आपको वहां पर मिलता है। तो आपके लिए बढ़िया एक मौका है। तो अब हम इसको सुनने के बाद अब आप ध्यान से देख पाओगे। असल में होता है क्या है, बहुत सारे बच्चे होते हैं वो देखते हैं कि इंश्योरेंस, जैसे जैसे इंश्योरेंस की जितनी भी वैकेंसी निकलती है तो कम आती है वैकेंसी, तो कम वैकेंसी के चक्कर में ध्यान ही नहीं देते। आपको ध्यान देना है, जो ध्यान देता है उसका सिलेक्शन हो जाता है, क्योंकि इसमें सिलेबस कुछ अलग नहीं होता, सेम वैसे ही पैटर्न होता है जैसे आप तैयारी करते हो बैंक की। तो बड़े ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, New India Assurance Company Limited, ये आपकी पूरी पूरी फुल फॉर्म होती है NIACL की। ये एक इंश्योरेंस सेक्टर है, गवर्नमेंट आपकी नौकरी होती है। इसमें दोस्तों 300 पोस्ट आई है असिस्टेंट, 300 नंबर ऑफ वैकेंसीज है असिस्टेंट की पोस्ट पर। आप सुनेंगे दोस्तों क्या क्या आपके लिए रिक्वायरमेंट है। तो 29 जनवरी को दोस्तों निकला था इसका जो जो नोटिफिकेशन है। आप मैं इसके बारे में एक एक करके बताता हूं। आप इसका पूरी की पूरी पीडीएफ इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और इस इसको नोटिफिकेशन को भी डिस्क्रिप्शन में मैंने लगा दिया है ताकि आप सीधे नोटिफिकेशन भी डाउनलोड करके पढ़ लो। हर एक अपनी स्टेट के हिसाब से देखना, टोटल का आपकी स्टेट में और आपकी कैटेगरी के हिसाब से कहां कहां आपकी कितनी कितनी वैकेंसी है, वो आपकी सबसे पहले ये दिया हुआ है, ठीक है। टोटल मैंने आपको बता दिया है कि 300 है, बाकी आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से जरूर देख लीजिएगा। इंपॉर्टेंट डेट सुनिए दोस्तों, जो कि बहुत ज्यादा जरूरी है। 1 फरवरी से लेकर 15 फरवरी तक ही आपकी रजिस्ट्रेशन डेट है जो कि ओपन है, और फीस सबमिट करने की जो डेट है आप दोस्तों कर लेना। दूसरा दोस्तों सोचो, प्री और मेंस दो एग्जाम होंगे, और प्री एग्जाम दोस्तों आपका है दो जब मार्च को, यानी कि 2 मार्च तो आपके पास एक महीना है बस, आज से नेक टू नेक एक महीना। तो आपके पास आप देखोगे कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो बैक टू बैक क्लासेस होती हैं, तो बैक टू बैक आपके नोटिफिकेशन आते रहते हैं, तो आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि नोटिफिकेशन आए उसके बाद पढ़ाई करेंगे। आप पहले से जो तैयारी कर रहे होते हैं उनके लिए सबसे अच्छा मौका, जितने बच्चों ने तैयारी करी है जनवरी से शुरू कर दी है ना, आप सबके लिए अच्छा मौका है, ताकत लगाना, और इससे पहले तैयारी करने वालों के लिए तो है ही। तो दोस्तों ये आप ध्यान रखना, मेंस एग्जाम अभी यहाँ बताया नहीं गया कब होगा, जब होगा तो दोस्तों यहाँ पर आ जाएगा, अभी टू बी इंटीमेटेड लेटर दिया हुआ है, आप सुनेंगे। सो, अब ये आप तो अप्लाई करेंगे, काम की चीजों पे आते हैं। देखो यहां पर दोस्तों आपका कैंडिडेट्स हु क्वालिफाई, सुनेंगे, जो क्वालिफाई करेंगे प्री वाला टेस्ट जिसे प्रिलिमिनरी कहते हैं, प्री के बाद फिर मेंस क्वालिफाई करेंगे, will be further shortlisted for regional language test. Regional language test होगा जिस भी आप रीजन से अप्लाई कर रहे हैं, तो रीजनल लैंग्वेज टेस्ट में आपको वो भाषा बोलनी आनी चाहिए, पढ़नी आनी चाहिए, लिखनी आनी चाहिए, इसका टेस्ट होता है। ऐसी बैंक के काफी सारे एग्जाम्स में होता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में आते हैं। सबसे पहले तो वो इंडियन वाला नेशनैलिटी है, तो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ ना एज में देखना है दोस्तों, एज में आपकी एज ऐसे करके मेजर की जाएगी कि आप एक एक दो हजार चौबीस, एक जनवरी 2024 के हिसाब से 21 साल कंप्लीट कर लेने चाहिए और 30 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, है ना, ये आपको देखना है। और कैसे कैसे कैलकुलेट करोगे, देखो आप दो एक नाइनटीन नाइनटी फोर से पहले पैदा हुए होने चाहिए, क्योंकि सॉरी माफ कीजिएगा, कहने का मतलब है कि इसके पहले पैदा हो गए तो 30 साल से ऊपर हो जाओगे, तो पहले नहीं पैदा होने चाहिए, और एक एक दो हजार तीन के बाद नहीं पैदा होने चाहिए, क्योंकि इसके बाद अगर आप पैदा हुए तो आप छोटे रह जाओगे, 21 साल के नहीं होंगे, ठीक है। तो ये आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को देख लेना इसमें। अच्छा, बाकी एज रिलैक्सेशन देखो आप लोगों के हिसाब से मिलता है, जैसे मैंने वहां पर दिया है ना, वो आपकी अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए एज रिलैक्सेशन जरूर देख लेना। जैसे कि शेड्यूल कास्ट के लिए या शेड्यूल ट्राइब के लिए 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, तो 5 साल कैसे कि आप 30 के नहीं, अगर आप 35 तक के भी हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ऐसे करके, ठीक है। चलो, तो ये आप अपने हिसाब से एक देखिएगा अपनी कैटेगरी के हिसाब से। तो, तो एक तो ये हो गई। अब आते हैं क्वालिफिकेशन में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन। दोस्तों इसमें ग्रेजुएशन चाहिए, मैं आपको बता देता हूं। A candidate must possess the minimum qualification of graduation. आपको ग्रेजुएशन चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए ग्रेजुएशन, नंबर 1। दूसरी चीज दोस्तों इसमें बोली गई है कि आपके पास देखो, जब आपने अपनी टेंथ में, इलेवेंथ, टेंथ, ट्वेल्थ में इंग्लिश होनी चाहिए, इंग्लिश एज, देखो English as one of the subjects होना चाहिए, चाहे आपका एसएससी रहा हो, एचएससी रहा हो, इंटरमीडिएट रहा हो, ग्रेजुएशन लेवल रहा हो, इंग्लिश तो रहा ही होगा, वरना आप कैसे पढ़ोगे, तो ये होना जरूरी है, इसमें ये लिखा है, ठीक है। तो कुछ कुछ में जगह नहीं रहता होगा तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी ये वही सेम बात बोली गई, जो आपका लैंग्वेज, रीजनल लैंग्वेज आनी चाहिए, उसका टेस्ट होगा, ठीक है। चलो ये अपने सामने हो गया। और आते हैं अब आपके सामने प्री और मेंस का पैटर्न कैसा है, वो पैटर्न भी यहाँ पर दोस्तों दिया हुआ है, हम उस पर आ चलते हैं। तो ये रहा पैटर्न, देखो दोस्तों प्री एग्जाम होगा आपका, देखो ये रहा लिखा हुआ है प्री एग्जाम, इंग्लिश में 30 क्वेश्चन होंगे, 30 मार्क्स, मैथ्स रीजनिंग में 35 35 35 35 मार्क्स, 100 मार्क्स हो गए, 60 मिनट्स मिलेगा, इंग्लिश इंग्लिश में आएगा, बाकी इंग्लिश हिंदी इंग्लिश हिंदी होगा, जैसा होता है बैंक एग्जाम्स में, क्लर्क के लेवल का ही पेपर आता है, ठीक है। देखो candidates will have to qualify Each test by securing marks to be decided by the company. हर एक टेस्ट को क्वालिफाई करना है, यानी प्री को आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। जो भी एडिक्वेट नंबर ऑफ कैंडिडेट्स होंगे स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज, वो क्या होंगे पता नहीं, वो खुद ही डिसाइड करेंगे। But the company will be shortlisted, उनको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा सेकंड टीयर के लिए, जिसको हम बोलते हैं मेंस एग्जाम। अब आप आओगे मेंस में, ये देखो ये रहा मेंस एग्जाम, बिल्कुल वैसे ही होगा दोस्तों जैसे कि आपका बैंक में होता है। देखो इंग्लिश होगा 40 क्वेश्चन है, reasoning 40 question, maths 40 question, computer 40 question, general awareness 40 question, और सबके 50-50 मार्क्स होंगे। ये आपका मेंस होगा। मेंस हो गया, बस यहीं से आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट होगी, आएगी, लेकिन इसके बाद अभी वो टेस्ट भी होगा। तो दोस्तों इस तरीके से आपके सामने आएगा। बाकी जैसे बैंक में नेगेटिव मार्किंग होती है, इसमें भी नेगेटिव मार्किंग होती है, गलत हो जाएगा तो वन बाई फोर कट जाता है आपका, जितना भी मार्क्स का क्वेश्चन होगा वैसे, ठीक है। तो ये आपके सामने है, बस एक जगह फी और लिखी होगी, फी वो देख लेना, डेढ़ सौ रुपये और साढ़े आठ सौ रुपये। और फी देखकर ही मेरा भी मूड खराब हो जाता है कि यार फी इतनी ज्यादा रख देते हैं कि स्टूडेंट सोचने पड़ जाता है। देखो S C S T P W B D candidate हो आप तो सौ रुपये आपकी फीस है, है ना। और अगर बाकी इसके अलावा जो कैंडिडेट्स हैं उन सबके लिए साढ़े आठ सौ रुपये फीस है। फीस यार कम होनी चाहिए, मुझे भी ऐसे ही लगता है, फीस बहुत ज़्यादा रख देते हैं, है ना, कि कैंडिडेट कितनी बार अप्लाई, तो कई बार तो कैंडिडेट अप्लाई नहीं कर पाता, रह जाता है इसी चक्कर में। बट कोई बात नहीं, आप मेहनत कर रहे हो दोस्तों, और मेहनत आपने करी है, जितने भी लोग हैं तैयारी कर रहे हैं, तो इस फॉर्म को जरूर अप्लाई कीजिएगा, और कोई प्रॉब्लम आएगी मेरे को बताना। अब बात होती है पढ़ना कैसे है इसके लिए। दोस्तों जैसी आपकी तैयारी चल रही है बैंक एग्जाम की, आप मेरे Editorial 365 वाला बैच जो चलता है 2.0, जिसकी टाइमिंग है दोपहर 2 बजे लाइव, आप उसको पढ़िए इंग्लिश में, यानी वो पूरा बैंकर फाउंडेशन बैच है मेरा, इंग्लिश है, रीजनिंग है, मैथ्स है, जीए, अनअकैडमी प्लस पर चल रहा है। अगर आप उसमें पढ़ रहे हो, कंटिन्यू करते जाओ इस एग्जाम को लेकर, पूरी स्ट्रैटेजी कैसे कैसे पढ़ना है वो बताते रहेंगे। बाकी यूट्यूब पर मैं एक वीडियो और अलग से करूंगा कि इंग्लिश को टैकल कैसे करेंगे स्पेसिफिकली इस एग्जाम के लिए। तो ऑलरेडी अगर आप पहले से पढ़ चुके हो, है ना, बेसिक पढ़ने की जरूरत नहीं आपको, तो आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए, उसके लिए मॉक पेपर कैसे पढ़ोगे, प्रैक्टिस कैसे कैसे करोगे, कौन कौन से टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है, इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो जरूर बना दूंगा। यहां तक अच्छी इंफॉर्मेशन लगी, समझ में आए तो एक बार लाइक बटन में जरूर प्रेस करना दोस्तों, और अपना कॉमेंट करके ये बताना आपके क्या सवाल हैं, स्ट्रेटेजी को लेकर क्या क्वेश्चन आपके बनते हैं, वो मेरे को जरूर बताना। तो एक वीडियो कर देंगे हम चारों लोग और आपको दोस्तों उसका सोल्यूशन जरूर जरूर देंगे, ठीक है। थैंक यू दोस्तों, लगातार लगे रहिए और उम्मीद करता हूं लगे रहोगे तो सिलेक्शन भी जरूर होगा। All the best.